हाय गाइस, मौसम के साथ खाना भी चेंज हो जाता है। जैसे गर्मियों में हल्के खाने से ठंड में हैवी खाना, जिससे वजन बढ़ने लगता है। आज की वीडियो में मैं flat belly winter diet plan दिखा रही हूँ, जिससे वजन कम और आपकी इम्यूनिटी और मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा। दिन की शुरुआत मोरिंगा weightloss पिल से करें। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी और स्लिमिंग पिल है और पहले ही दिन से असर दिखाने लगता है। इससे आपको काफ़ी एनर्जी भी मिलेगी और काफ़ी आसान है बनाने में, वो भी कुछ ही इंग्रेडिएंट्स यूज़ कर। इन पिल से जॉइंट और बॉडी पेन, पेट का फैट, ब्लोटिंग और गैस कम होगा। इसका डिटेल वीडियो मेरे चैनल में है और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। नाश्ते में कैरेट ओट्स और एक कप Coffee Lemon Drink पिएं। ओटमील बनाने के लिए एक पैन लें और गैस ऑन करें। फिर एक चौथाई कप रोल्ड ओट्स डालें। नेक्स्ट दो हरी इलायची और एक टेबलस्पून रॉ पम्पकिन सीड्स डालें। एक मिनट या जब तक ओट्स हल्के ब्राउन ना हो जाएं, टोस्ट करें। नेक्स्ट डेढ़ सौ एम एल दूध और आधा कप ग्रेटेड गाजर डालें। कोई भी दूध ले सकते हैं, डेयरी या नट मिल्क। अब सबको अच्छे से मिला लें। नेक्स्ट एक टेबलस्पून मेपल सिरप डालें। अगर शहद डाल रहे हैं तो ओट्स बनने के बाद डालें। अब पैन पर लिड लगाएं और लो गैस पे 10 से 12 मिनट कुक होने दें। हर दो से तीन मिनट में स्टर करते रहें। जब गाजर कुक हो जाए तो गैस बंद कर लें। एक बोल में शिफ्ट करें। ऊपर से थोड़े से पम्पकिन सीड्स या कोई और नट्स डालें और हमारा कैरेट ओटमील तैयार है। ये दिखने में जितना अच्छा है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है। ओट्स, गाजर और पम्पकिन सीड्स का कॉम्बिनेशन अच्छा है क्योंकि आपको काफ़ी प्रोटीन और फाइबर मिलेगा जो बॉडी के लिए फ़ायदेमंद है। Coffee Lemon Drink से आपके पेट का फैट, कमर और वज़न कम होगा। इसका डिटेल वीडियो मेरे चैनल में है और लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बीच में एक एप्पल के साथ दो टेबलस्पून प्लेन पीनट बटर लें या फिर कुछ खीरे खा सकते हैं। लंच में दो सुपर फूड रोटी के साथ एक कप दही या कोई और लो फैट रेसिपी और ग्रीन सैलेड लें। मैंने खीरे के कुछ स्लाइसेस रखे हैं। Moringa Roti weightloss के साथ इन्फ्लेमेशन, कोलेस्ट्रॉल, जॉइंट पेन वगैरह भी कम करेगी और इसको बनाने के लिए एक मिक्सिंग बोल लें और एक कप गेहूं का आटा डालें। आप कोई और आटा भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कोई 100% होल ग्रेन, स्प्राउटेड फ्लावर या फिर कोई नट फ्लावर, आपकी मर्जी का। अब इसमें तीन टीस्पून मोरिंगा पाउडर डालें। मोरिंगा एक सुपर फूड है और इसमें काफ़ी vitamin C, protein, calcium, potassium और फाइटोकेमिकल्स हैं। नेक्स्ट एक टीस्पून नमक डालें। मैं यहाँ पर हिमालयन पिंक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इससे वाटर रिटेंशन और वज़न दोनों कम होते हैं। अब इसमें एक टीस्पून अजवाइन डालें। इनसे रोटियों का टेस्ट बढ़ता है। इनमें काफ़ी न्यूट्रिशन, फाइबर, एंटीऑक्सीडेंट्स, विटामिन्स और मिनरल्स हैं। एंड में गुनगुना पानी डालकर डो बना लें। एक कप पानी से शुरू करें और थोड़ा और ऐड करें अगर ज़रूरत हो तो।
डो कुछ ऐसा बनेगा। अब मीडियम साइज़ के बॉल्स बनाएं और बेलन से रोटियां बेल लें। चाहे तो पैन के लिड से गोल शेप दे सकते हैं। एक कप आटे से छः रोटियां बन जाएंगी। अब इन्हें गरम पैन या तवा पे कुक कर लें। आप हल्का सा घी भी लगा सकते हैं, वैसे ये ऑप्शनल है। ये रोटियां काफ़ी सॉफ्ट और हल्के ग्रीन कलर की बनती हैं मोरिंगा की वजह से। शाम को एक कप Winter टी के साथ एक बॉइल्ड अंडा या एक संतरा लें। इस चाय की अच्छी खुशबू और फ्लेवर है और गर्माहट देगी सर्दियों में। इस चाय से बॉडी फैट कम होगा और मेटाबॉलिज्म और इम्यूनिटी बढ़ेगी। ये रेसिपी मैंने ब्लैक टी के साथ बनाई है। अगर आपको ब्लैक टी नहीं पसंद तो आप ग्रीन टी के साथ इसे बना सकते हैं। इसका डिटेल्ड वीडियो मेरे चैनल में है और लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। डिनर में या तो एक ग्लास डिटॉक्स स्मूदी या फिर एक बोल सूप का लें। ये दोनों रेसिपीज़ काफ़ी हेल्दी और weightloss फ्रेंडली हैं। सूप बनाने के लिए पहला इंग्रेडिएंट है बीट रूट और दो बड़े साइज़ के बीट्स ले लें। मेरे पास एक बंच है जिसमें एक बड़ा और बाकी छोटे हैं, इसलिए मैं ये सारे यूज़ कर रही हूँ। बीट्स को अच्छे से धोकर पील कर लें, फिर इनके पीसेस काट के बॉईल कर दें। जब ये बॉईल हो जाए तो इन्हें ठंडा होने दें। फिर ब्लेंडर में डालें, आधा कप पानी ऐड करें और ब्लेंड करें जब तक स्मूथ कंसिस्टेंसी ना मिल जाए। अब एक सॉस पैन लें और गैस ऑन करें। एक tablespoon extra virgin olive oil डालें, फिर दो चॉप्ड लहसुन डाल के सौटे करें। कुछ प्रोटीन और क्रंच के लिए मैं एक टेबलस्पून ईच पम्पकिन और सनफ्लावर सीड्स डाल रही हूँ, यानी दोनों एक एक टेबलस्पून। अच्छे से मिक्स कर तब तक सौटे करें जब तक लहसुन लाइट ब्राउन और सीड्स टोस्ट ना हो जाए। अब बीट की प्यूरी को सॉस पैन में शिफ्ट करें। अच्छे से मिलाएं और कुछ और पानी डालना हो तो डाल लें। कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें। फिर सॉस पैन पर लिड लगाएं और उबाल आने दें। चार से पाँच मिनट बॉईल करने के बाद गैस धीमी कर चार से पाँच मिनट और सिमर होने दें। अब चार से पाँच मिनट के बाद गैस बंद कर दें। अब सीजनिंग ऐड करनी है। नमक और काली मिर्च का पाउडर टेस्ट के अनुसार डालें। मैं यहाँ पर हिमालयन पिंक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ। नेक्स्ट दो टेबलस्पून नींबू का जूस और थोड़े से फाइनली चॉप्ड धनिया के पत्ते डालें। अच्छे से मिलाएं और ऊपर से कुछ और धनिया पत्ता, पम्पकिन और सनफ्लावर सीड से गार्निश करें और हमारा बीट सूप तैयार है। दिखने में जितना सुंदर है, खाने में उससे भी शानदार। स्मूदी बनाने के लिए
सबसे पहले एक तिहाई कप ओट्स लें और पानी में कम से कम 30 मिनट भीगने रख दें। इससे ओट्स से फाइटिक एसिड निकलता है। इस प्रोसेस से ओट्स अच्छे से डाइजेस्ट हो पाते हैं और हमारी बॉडी इसके न्यूट्रिशन को अच्छे से ले पाती है। 30 मिनट के बाद ओट्स को पानी से रिंस कर लें। ये नरम हो जाते हैं कुछ ऐसे। अब ब्लेंडर सेटअप करें और जार में ओट्स डाल दें। नेक्स्ट एक सेब के कटे हुए पीसेस डालें। एप्पल स्किन के साथ लें। एप्पल में काफ़ी फाइबर और विटामिन्स हैं। ओट्स के साथ इसका कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है और बॉडी का फैट जलाने में हेल्प करते हैं हमारा मेटाबॉलिज्म बढ़ाकर।
नेक्स्ट एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर डालें। मैं ऑर्गेनिक पाउडर यूज़ कर रही हूँ। हल्दी में करक्यूमिन है जिससे weightloss होता है, फैट टिश्यूज़ का ग्रोथ कम होता है और इंसुलिन रेजिस्टेंस भी कम होता है। नेक्स्ट एक चौथाई टीस्पून दालचीनी का पाउडर डालें। ये भी ऑर्गेनिक है। सिलोन सिनेमन यूज़ करें, ना कि सादी दालचीनी, जिसे कैशिया सिनेमन या चाइनीज़ सिनेमन भी कहते हैं। ट्राई करें ऑर्गेनिक स्पाइसेस लेने का, क्योंकि ये सिंथेटिक फर्टिलाइज़र्स, प्रोहिबिटेड पेस्टिसाइड्स और जीएमओ से फ्री होते हैं। नेक्स्ट स्मूदी को मीठा करने के लिए मैं एक टेबलस्पून मेपल सिरप डाल रही हूँ। आप चाहें तो शहद भी यूज़ कर सकते हैं। एंड में एक कप पानी डालें। अब अच्छे से ब्लेंड करें जब तक स्मूदी से कंसिस्टेंसी ना मिल जाए। अब एक ग्लास में शिफ्ट करें। ऊपर से थोड़े से चॉप्ड बादाम और दालचीनी पाउडर से गार्निश करें। वैसे ये ऑप्शनल है, लेकिन कटे हुए बादाम इसमें अच्छे लगते हैं। और अब हमारी weight loss oats turmeric smoothie तैयार है। ये स्मूदी सेफ़ है सबके लिए और काफ़ी लाइट है पीने में। इसमें हल्दी है और कोई चीनी, दूध और केला भी नहीं है, इसलिए इसे नाइट टाइम पियेंगे अपने डिनर की जगह तो ज़्यादा फ़ायदा होगा। बॉडी भी डिटॉक्स होगी और वज़न भी कम होगा, वो भी सोते सोते।
ये प्लान सबके लिए सेफ़ है और आप आसानी से 10 किलो कम कर पाएंगे। इसे ट्राई करें और अपने रिजल्ट्स मेरे साथ शेयर करें। आप मुझे इंस्टा और एफबी पे भी फॉलो कर सकते हैं और मैं जल्दी मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक पेट कम करें मेरे winter diet plan के खानों के फ्लेवर्स को एंजॉय करते करते। Bye bye.